अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? I hope आप खैर आफ़ियत से होंगे और ख़ुश भी होंगे। तो आज हम एक नया व्लॉग बनाने जा रहे हैं और आपको पता है कि हमारे ये व्लॉग्स जो होते हैं, जितने भी व्लॉग्स होते हैं बहुत नॉलेजेबल होते हैं और सीखने का भी बहुत उसमें अच्छा एक मौका मिलता है। तो काइंडली आज हम जिस जगह पे मौजूद हैं वो बहुत मशहूर है और बहुत अच्छी जगह है। आप लोगों का इंशाल्लाह दिल खुश भी होगा और आज का व्लॉग जो है वो बहुत बेहतर से बेहतर होगा। काइंडली लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जितना हो सके आप अपने फैमिली मेम्बर्स में इस व्लॉग को शेयर भी करें। तो काइंडली अब मैं दिखाता हूँ कि हम हैं कहाँ और क्या-क्या शौक़ हम दिखाएंगे इसमें। तो व्यूअर्स हम मौजूद हैं अम्मा कैटल फार्म पे और इंशाअल्लाह अभी जो है हम अंदर जाते हैं, देखते हैं फिर वो शौक़ है क्या और किस शौक़ के बारे में कितनी डिटेल मैं आपको दे सकता हूँ। जो डिटेल दे सकता हूँ वो मैं लाज़मी आप लोगों से दूंगा, क्योंकि मकसद ये है कि इल्म सीखना है और सिखाना है, ठीक है ना। आगे जितना हो सके इसको फैलाइए, बताइए लोगों को। तो व्यूअर्स ये है जो सरप्राइज़ था हमारे पास और ये है बेसिकली इसको बोलते हैं उर्दू में कुंज बोलते हैं और इसको इंग्लिश में क्रेन बोलते हैं। तो आज इसके बारे में शेयर करेंगे पूरी चीज़ें, सारे इसकी जो इंफॉर्मेशन हैं जितनी हद तक हो सकेगी मैं प्रोवाइड करूँगा आप लोगों को। इसमें कोशिश करूँगा कि पकड़ने की भी, लेकिन हाथ में तो खैर नहीं आएगा, ये तो मुझे भी पता है। बहुत खूबसूरत परिंदा है ये, इसको उर्दू में कुंज बोलते हैं और इंग्लिश में क्रेन बोलते हैं। बेसिकली ये मोहब्बत वाला, प्यार वाला परिंदा है और इसकी कई दास्तान मौजूद है इस दुनिया में। और ये एक और ख़ास बात है, ये कुर्बानी देने में ये सबसे आगे है। किस किस्म की कुर्बानी है वह व्यूअर्स आप लोगों को बताऊंगा इंशाल्लाह आगे चल के, और क्या कुर्बानी देते हैं ये आप ख़ुद हैरत करेंगे इस बात को। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर लाजमी करें और इस वीडियो को एंड तक देखें, बहुत मज़ा आने वाला है। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें सरप्राइज़ मैं आप लोगों को दूंगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इसमें ख़ासियत जो है वो इसमें लॉन्ग नेक है, इसकी जो गर्दन है ना वो लंबी है, ठीक है, और इसकी टांगें भी बहुत लंबी लंबी होती हैं इनकी।
और दुनिया में ये पंद्रह किस्म के हैं। हमारे पास जो क्रेन है इस दुनिया में, इस वर्ल्ड में पंद्रह किस्म के कुंज हैं, जिसमें पाकिस्तान में चार किस्म के होते हैं। चार किस्म के कुंज हैं पाकिस्तान में। और ये जो खाते हैं वो खाते हैं fish, mouse, lizard, egg, frog, seeds, यानी कि मछली, चूहे, छिपकली, एग, मेंढक और जो दाने होते हैं ना, वो इस किस्म के सीड्स खाते हैं। और कुंज जो है ना, बेसिकली दो अंडे देती हैं और ऐसी ज़मीन में सरफेस एरिया में दे देती हैं वो अंडे, और उसको फिर वो एगलिंग करके फिर उसमें से बच्चे आ जाते हैं इंशाल्लाह। इसके भी आए हुए हैं, ये हमारे पास समझ लें हमारी अपनी ब्रीड है और इसके भी बच्चे हैं। असल में बच्चे जब बड़े हो जाते हैं ना तो फिर ये अलग कर देते हैं, फिर ये नेक्स्ट टू ब्रीड करते हैं। अभी इनको हमने मेल फीमेल को अलग किया हुआ है। अच्छा, दोनों बच्चों जब तक अगले ये लोग मतलब ब्रीडिंग तक नहीं आते, अगला ब्रीड जब ये लोग करते हैं, अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखें गुलहरी आई हुई है, ये जा रही है। तो सॉरी इंटरप्ट हो गया। ये दोनों अंडे से बच्चे जब बड़े हो जाते हैं, एगलिंग करने लग जाते हैं ये लोग, तो फिर जो अपना ये फिर एगलिंग करने के बाद बच्चों को फिर ये अलग कर देते हैं। तो इसी तरह हमने भी किया, अलग कर दिया इनको। और बेसिकली चार किस्म के जो कुंज हैं पाकिस्तान में होते हैं, common crane, sask crane, Siberian crane और Demoiselle Crane. ये बेसिकली डेमो डेमोसिल है। डेमोसिल जो है ना वो 90 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर तक होता है ये। तो ये अभी ब्रीड वाले हैं, अभी ये दोनों माशाल्लाह से क्रिया किया हुआ भी है इन्होंने। और जो हाईएस्ट इनका बर्ड होता है ना वो होता है साइबेरियन क्रेन, वो 176 सेंटीमीटर हाइट्स में होता है। तो ये बर्डों में सबसे बड़े बर्ड्स कहलाते हैं। और रेड वाला जिसका ताज होता है ना, वो इंडिया में ज़्यादातर वो माइग्रेट करके आते हैं। साइबेरियन है ये बेसिकली, तो साइबेरियन पर, परिंदे हैं ये। और उसकी केजी जो होते हैं वो 12 से 16 केजी तक का होता है, और ये जो होता है वो 12 से 14 केजी तक का होता है। और मेल जो है वो आप इसमें देख सकते हैं, मेल इसका बैक वाला है और फ्रंट में। अब ये बेसिकली पता कैसे आसानी से कैसे पता चलता है हमें? हमें आसानी से इस तरह पता चलता है कि मेल जो होता है ना वो थोड़ा सा बड़ा होता है एज़ कंपेयर टू फीमेल में।
और इसमें एक बहुत बहुत ख़ासियत वाली बात जो मैं आपको शुरू में बोल रहा था कि ये मोहब्बत वाला परिंदा है और मोहब्बत की इसकी मिसालें मिलती हैं, दास्तानें मिलते हैं, तो कुर्बानी देने वाला भी परिंदा है। तो वो उसकी वजूहात क्या थी मैं आपको वही अब बताने को लगा हूँ। बेसिकली अगर इसमें मेल जो है या फीमेल है, इन दोनों में किसी एक का भी अल्लाह ना करे फौतगी हो जाती है, डाइड डेड हो जाती है, तो वो दूसरा वाला भी जो है ना वो अपने आप को मार लेता है। मिसाल के तौर में अगर किसी की मेल मर गई, आ, मेल मर गया और फीमेल है, तो फीमेल अपने आप को ख़ुद मार लेगी वो सदमे में रह कर। तो ये ये इसमें बहुत अजीब किस्म की दास्तान है। अच्छा व्यूअर्स, आप लोगों ने सुना ही होगा कि कुंज का डांस, आ हा हा क्या डांस है। हो सकेगा मैं उसकी एक क्लिप लगा दूंगा आप लोगों को, और इनको बाहर निकालते हैं ना जब हम, तो कोशिश करेंगे वो गार्डन वाला भी सरफेस एरिया वाले में भी हम इसको दिखाएं, मैं आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह। और डांस, जो मैं डांस की बात कर रहा हूँ, इसका रस के कुंज बहुत मशहूर है। ये सराइकी ज़ुबान और पंजाबी ज़ुबान में और सिंधी ज़ुबान में बहुत बहुत थरपारकर एरिया में बहुत ये डांस देखा जाता है इनका, और बहुत खुश होते हैं लोग। और हिंदुइज़्म मज़हब में इस कुंज को बहुत अच्छा माना जाता है। इनके मतलब किताबों में भी बहुत अच्छे लफ्ज़ों में लिखा हुआ है। अच्छा, सेकंड बात इसमें जो मेजर है, ये विंटर जो है ना, बहुत बर्फ़ वाला विंटर वो बर्दाश्त नहीं करता है। नॉर्मल विंटर हो, नॉर्मल समर हो, वो ये बर्दाश्त करता है। तो इस किस्म का मतलब वेदर ये बर्दाश्त करता है। और ये जो वेदर बर्दाश्त करता है, और ये basically China, Mongolia, Pakistan, India, Saudi Arab, Nepal, इस जगह पे होता है। और ये बेसिकली साइबेरियन परिंदा है ना, तो इसकी जो उड़ान है ना, उड़ान जो टॉप स्काई पे जब ये उड़ता है, तो अगर ये नीचे आने लगता है ना, तो लोग बोलते हैं कि ये हमने देखा है कि सूरज की रोशनी भी कम कर देता है। और ये उड़ान जो है इसकी तकरीबन तकरीबन सोलह हज़ार से छब्बीस हज़ार फिट बुलंदी पे ये उड़ रहा होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक ने इसको इतनी ताकत दी, अल्लाह ने इस दुनिया में इतने सारे परिंदे भेजे हैं अल्लाह पाक ने, इतने किस्म के कि हम जितना भी देखें और जितना भी देख के शुक्र अदा करें, उसके बारे में नॉलेज लें, तो ये अल्लाह पाक का एहसान है हम पे। और कोशिश करें कि इल्म सीखें और सिखाएँ और आगे बढ़ाएँ।
तो कहने का ये था मेरा कि सोलह हज़ार से छब्बीस हज़ार फिट बुलंदी पर ये फ्लाइंग करता है। और ये बहुत बड़ी बात एक बताने जा रहा हूँ व्यूवर्स के 2000 किलोमीटर से 4000 किलोमीटर तक मतलब नॉन स्टॉप ये उड़ सकता है। तो आज मैंने आप लोगों को बहुत सारी व्यूवर्स बातें बताई हैं और कोशिश की है कि अगर कोई चीज़ रह गई हो मुझसे तो माज़रत ख्वाह हूँ। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जितना हो सके अपने दोस्तों में, भाइयों में शेयर करें। और माशाल्लाह एक और चीज़ दिखाता हूँ, ये देखें वो जा रही है गुलेरी। तो थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। और एक व्लॉग अभी बहुत अनकरीब वो भी आने वाला है, तो वो सरप्राइज़ है, वो इंशाल्लाह देखते हैं वो किस चीज़ का है, मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह।